हर्याना के ग्रिमंत्री आनिल विज की रिपोर्ट में IPS अधिकारी मनोज यादव फेल को कहें हैं विज ने मनोज यादव को कितने नंबर दिये खें देखिए IPS अधिकारी मनोज यादव की कारिशेली से खफाफ सुबे के ग्रिमंत्री आनिल विज ने मनोज यादव के ACL में केबल 3.7 अंग दिये खे जो की औस्त से भी बेहद कम के दरसल CDF में 5 अंगों को वेरी पूर की किटैगरी में रखा गया लेकिन अनिलविज ने मनोज यादव को केबल 3.7 अंग दिये खे जिसके बाद अनिलविज और मनोज यादव का मामला एक बार फिर से सुर्खियों में है बता दिं किसान आंदूलन के दोरान प्रुदेश के ग्रिह मंत्री अनिलविज ने ये साफ कह डाला था कि आईपेस अधिकारी मनोज यादव आंदूलन में कानून व्यवस्था संभालने मी नाकाम रहे मौजदा समय के अगर बात करें तो मनोज यादव आईवी में बड़े पदपर कारियार्थ है आईपेस सरकार की वो सुरक्षे अगेंसी है जो सरकार को कई खूफिया जानकारी मौहया करवाती है ऐसे में अनिलविज ने मनोज यादव के एस यार में केवल तीन दश्मलों साथ अंक देकर यह साफ कर दे आखें कि प्रदेश की कानून विवस्था को लेकर मनोज यादव की कारशेली से संतुष्ट नहीं थे हलांकि विज का कहना की कि यह कॉंफिडेंशियल के लेकिन वो जिस भी अधिकारी की बारे पर लिखते हैं पूरी तरह से अधिकारी के कारशेली और काम पर निर्भर करता है मेर जब भी किस profits लिखता हूं तो मैं उसकी क्या उसका कामच कास कैसा रहा मैं उसको देख कर लेता हूं मैं मक्खी ते मा नीमारता हूं तो मैं सबके कामका अभलोकन करने के बाद ही मैं किसी की ACR लिखता हूं ACR अनाम ही country अनाम ही को देफना ह। उसके बार में वो जाकर नहीं किया जा सकता है लेकिन समाचार पत्र में जो है आज अंक तक छापे गई है नहीं मुझे नहीं वालों उसको डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता है जाहिर के मामला बिखत बढ़ा के रिपोर्ट भले ही कॉन्फिदेंशियल खे लेकिन रिपोर्ट लीक हो जुकी खे समाचार पत्रों की सुर्खियों में खे हालांकि विज कुछ भी बोलने को तयार नहीं लेकिन लीक रिपोर्ट से जो अंक सामने आए खे वो वाकई मनोज यादव के कारशेली पर सवाल खड़ी करनी को काफी है अब सवाल तो ये भी उड़ता है कि क्या आईपी में मनोज यादव अपनी जिमेदारी पूरी तरह से निभा पाएंगी कबलप्री सबरवाल अंबाला खबरी अभी तक